Hello, good evening. Good evening Ravi Kumar, Kamal, Kishan Gupta, Nadeem, Anand, सभी लोगों को गुड इवनिंग। मैं पूजा महिंद्रा आप लोगों का महिंद्रा के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज हम जनरल साइंस का पार्ट टेन डिस्कस करेंगे। अभी तक मैंने नाइन पार्ट डिस्कस कर चुके हैं जो कि ग्रुप डी के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जनरल साइंस के हमने एमसीक्यू को डिस्कस किया है, डिटेल्ड डिस्कशन किया है। अगर अभी तक आपने रिमेनिंग नाइन पार्ट्स को नहीं देखा है तो आप महिंद्रा के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे जाके पूजा महिंद्रा सर्च करके वहाँ से सारे पार्ट्स को स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ अभी तो हम जनरल साइंस का एमसीक्यू सीरीज लेकर आए हैं। इसके पहले मैंने जनरल साइंस को डिटेल में डिस्कस किया है, चाहे आप बायो को ले लें, केमिस्ट्री या फिजिक्स को ले लें। तो आप पूजा महिंद्रा पे कोई भी टॉपिक डालेंगे, पूजा महिंद्रा सर्च करिएगा और कोई भी टॉपिक जैसे कि सेल हो गया, टिश्यूज हो गया, वर्क एनर्जी पावर हो गया, मेजरमेंट हो गया, या फिर आप केमिस्ट्री का एसिड बेस्ड सॉल्ट डालिएगा, कोई भी टॉपिक आप पढ़ना चाहते हैं तो पूजा महिंद्रा पे सर्च कीजिएगा, आपको सारे टॉपिक डिटेल में मिल जाएंगे। मैंने पूरा साइंस कंप्लीट किया है railway ntpc और ग्रुप डी के हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पर अभी हम एमसीक्यू की सीरीज कर रहे हैं और ये हमारा पार्ट नंबर टेन है। तो आइए हम सेशन की शुरुआत करेंगे कल के प्रैक्टिस क्वेश्चन के साथ। तो कल का हमारा प्रैक्टिस क्वेश्चन क्या था कि a sudden fall in a barometer reading indicate that the weather will be. तो बैरोमीटर देखिएगा, मैंने आपको वो जो मेजरमेंट का टॉपिक था उसमें मैंने कई सारे डिवाइस आपको बताए थे। जैसे कि मैंने कहा था कि एनेमोमीटर, एनेमोमीटर क्या होता है, जो हवा का वेग होता है उसको मेजर करता है। ऑडोमीटर, ऑडोमीटर डिस्टेंस को मेजर करता है। स्पीडोमीटर स्पीड को मेजर करता है। फैदोमीटर समुद्र की गहराई को मेजर करता है। ऑल्टीमीटर ऊंचाई को मेजर करता है। थर्मोमीटर तापमान को मेजर करता है। पायरोमीटर अधिक तापमान, सूरज के तापमान को मेजर करने का काम करता है। उसी प्रकार मैंने आपको सिखाया है बैरोमीटर। तो बैरोमीटर का काम है दाब, मतलब प्रेशर को मेजर करना। तो बैरोमीटर का काम क्या होता है, प्रेशर को मेजर करना। तो बेसिकली जो बैरोमीटर होता है उसके अंदर मरकरी भरा होता है, पारा भरा होता है, ठीक है, मरकरी या पारा भरा हुआ होता है। और स्टैंडर्ड जो होता है वो 76 एम एम एच जी होता है। तो हमारा जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, हमारा जो वायुमंडल का दाब है, वो 76 एम एम एच जी होता है। बात क्लियर है? अब देखिए, अब होगा क्या, कुछ इस तरीके से कार्यक्रम होता है जैसे कि ये हमारी अर्थ है, अर्थ में ये इक्वेटर है, इक्वेटर पे सूरज की रोशनी रहती है, है ना। यहाँ पे सूरज की रोशनी परपेंडिकुलर पड़ती है, लंबवत पड़ती है, तो यहाँ पर तापमान ज़्यादा होगा। जब यहाँ पर तापमान ज़्यादा होगा तो यहाँ की जो हवा होगी वो गर्म हो जाएगी, और गर्म हवा कैसी होती है, हल्की होती है, तो हल्की होने की तरह होने के कारण ये ऊपर की तरफ चली जाएगी, जिसके कारण यहाँ पर लो प्रेशर एरिया क्रिएट होगा, यहाँ पर निम्न दाब का क्षेत्र बनेगा। अच्छा, जब निम्न दाब का क्षेत्र बनेगा तो आसपास की जो ठंडी हवाएं होगी इस स्थान को कवर करने के लिए आएंगी, तो ठंडी हवाएं जो है वो लो प्रेशर एरिया की तरफ चलना शुरू हो जाएंगी, जिसके कारण आपकी हवाएं चलती हैं, विंड चलती हैं। क्लियर? तो जब कभी आपका लो प्रेशर एरिया होता है तो वहां पर बैरोमीटर की रीडिंग जो है वो नीचे की तरफ आने लगती है। अगर बैरोमीटर की रीडिंग धीरे धीरे नीचे की तरफ आ रही है, मतलब आज का मौसम जो है वहां पर हल्की हवाएं चलेंगी और बारिश होने की संभावना है। लेकिन अगर सडनली फॉल हो जाए, अगर बैरोमीटर की रीडिंग में सडनली फॉल हो जाए तो क्या होगा? रेनी, सॉरी स्टॉर्मी वेदर होगा, मतलब तूफान आने की संभावना है। और बैरोमीटर की रीडिंग अगर ऊपर की तरफ जा रही है, इसका मतलब आज मौसम साफ रहेगा। तो ये तीन बातें आपको बैरोमीटर के रिस्पेक्ट में याद रखनी है। Prem Shankar ji good evening, Rajendra, Kavita Kumari, Sudhir Kumar ji very very good evening, Akbar Ansari good afternoon, good evening. चलिएगा, तो हमने क्या देखा कि बैरोमीटर एक डिवाइस होता है जिसकी सहायता से आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर मतलब वायुमंडलीय दाब को मेजर करते हैं। बैरोमीटर की रीडिंग अगर ऊपर की तरफ जा रही है मतलब मौसम साफ रहेगा। अगर बैरोमीटर की रीडिंग नीचे की तरफ जा रही है मतलब बारिश होने की संभावना है। और बैरोमीटर की रीडिंग में अगर सडनली फॉल होता है मतलब तूफान आने की संभावना है। तो सही आंसर क्या था? Option number A. अब देखेंगे उन लोगों के नाम जिन्होंने सही आंसर दिया है। पवन तोमर जी, नीतेश, सुष्मिता, प्रेमशंकर, रंजीत और नदीम, ये वो स्टूडेंट है जिनका आंसर बिल्कुल सही था। इसी तरीके का प्रैक्टिस क्वेश्चन सेशन के अंत में होगा। उस प्रैक्टिस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। तो जिनका आंसर सही होगा उन लोगों के नाम इस तरीके से शामिल किए जाएंगे। ठीक है, जो लोग पहली बार आ रहे हैं वो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लेंगे, जिससे अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और अगर अभी तक आपने लिंक को शेयर नहीं किया है तो लिंक को शेयर कर दो अपने सोशल मीडिया नेटवर्क में, जिससे जो भी स्टूडेंट ग्रुप डी का, एसएससी का या railway का तैयारी कर रहे हैं तो उन तक ये साइंस के एमसीक्यू पहुंच सके। ठीक है, आइए अब हम सेशन को शुरुआत करेंगे।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
अ, हाँ गोविंद जी, अच्छा गोविंद प्रधान जी, बिल्कुल आपने आंसर दिया होगा। हो सकता है आपने लेट आंसर दिया हो और उस समय तक मैंने स्क्रीनशॉट को ले लिया हो। तो जब मैंने प्रेजेंटेशन बना रही थी उस समय तक जितने लोगों का आंसर था मैंने उन लोगों को शामिल कर लिया। हो सकता है आपने थोड़ा लेट आंसर किया हो, कोई बात नहीं, हम उसको देख लेंगे। अगली बार थोड़ा जल्दी आंसर कीजिएगा जिससे हम जल्दी आपका नाम भी यहाँ पे शामिल कर सकें। देखिएगा, करंट अफेयर्स भी ज़रूरी होता है और स्टैटिक भी ज़रूरी होता है। तो स्टैटिक के लिए तो आप मेरे साथ शाम को चार बजे जुड़ ही रहे हैं। करंट अफेयर्स अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो सुबह साढ़े छः बजे करंट अफेयर्स की क्लास होती है। तो दिन में दो बार सुबह साढ़े छः बजे और शाम को चार बजे मैं आपके साथ जुड़ती हूँ करंट और स्टैटिक के लिए। चलिए अब क्वेश्चंस की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न देखेंगे। The tolerable limit of noise for the human being is 45 decibel, 85 decibel, 125 decibel या 155 डेसिबल।
देखिएगा, मैंने आपको सिखाया है कि जो साउंड की तीव्रता होती है, ध्वनि की जो तीव्रता या इंटेंसिटी होती है, उसको आप डेसी डेसिबल में मेजर करते हैं, उसको आप डेसिबल में मेजर करते हैं, ठीक है ना। डब्ल्यू एच ओ कहता है कि 45 डेसिबल के ऊपर जो होता है वो आपका नॉइस पॉल्यूशन आता है, प्र-, ध्वनि प्रदूषण होता है। अब एक इंटेंसिटी तक के सिग्नल्स को हम सुन सकते हैं, उससे ज़्यादा इंटेंसिटी के सिग्नल को हम अगर सुनते हैं तो हमारा सर घूमने लगता है, वॉमिटिंग आने लगती है, कुछ लोगों को चक्कर भी आ जाते हैं, कुछ लोगों की मृत्यु भी हो जाती है। तो अधिक डेसिबल का जब हम साउंड सुनते हैं तो इंसान की हेल्थ पर इफेक्ट पड़ता है। तो वह सीमा कौन सी है, प्रश्न ये है। तो देखो आंसर आ रहा है, राजेश कह रहा है ए। ए बेटा डब्ल्यू एच ओ के अनुसार नॉइस पॉल्यूशन है, हम इंसानों की लिमिट की बात कर रहे हैं। तो सुधीर कुमार का आंसर बिल्कुल सही है, 85 डेसिबल, eighty, 85 डेसिबल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, मतलब ऑप्शन नंबर बी। 85 डेसिबल तक के साउंड को आप इजीली सुन लेते हैं और उसके बाद के जो ऊपर के साउंड होते हैं उनको सुनने से आपको घबराहट का अनुभव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। A fan produces feeling of comfort during hot weather because एक पंखा गर्म मौसम के दौरान आराम की अनुभव पैदा करता है, ऐसा क्यों? फैन ठंडी हवा की आपूर्ति करता है, आपका पसीना तेजी से सूखता है, हमारे शरीर से अधिक गर्मी प्रसारित होती है, our body radiate more heat, वायु के प्रवाह में वृद्धि होती है, कंडक्टिविटी ऑफ एयर इंक्रीजेस। क्या रीजन है जब फैन आप चालू करते हैं तो आपको अच्छा फील होता है? कोई बात नहीं अकबर जी, रिकॉर्डिंग देख लिया है, कोई दिक्कत नहीं। जब आपके फास्टिंग खत्म हो जाएंगे तो आप लाइव आ सकते हैं ना। चलिए इस प्रश्न का आंसर करेंगे। तो प्रेम शंकर जी कह रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, सुशील कह रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही बात है, आपका पसीना तेजी से सूखता है। तो यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट लगता है वो लगता है इवोपरेशन का। इवोपरेशन, इवोपरेशन का मतलब होता है वाष्पीकरण। तो यहाँ पर जिनको नहीं पता उनको मैं एक बार रिपीट करना चाहती हूँ कि वाष्पीकरण मतलब इवोपरेशन और बॉइलिंग, इन दोनों में अंतर होता है। बॉइलिंग का मतलब होता है एक निश्चित तापमान पे किसी चीज का उबलना बॉइलिंग है। क्वथनांक एक निश्चित तापमान पे होता है, जैसे कि 100 डिग्री सेल्सियस पे पानी उबलना शुरू होता है। इवोपरेशन मतलब पानी का वेपर में कन्वर्ट होना, पानी का भा-, भाप में कन्वर्ट होना इवोपरेशन है, और इवोपरेशन किसी भी तापमान पर हो सकता है। तो देखिएगा जब जैसे कि आपने चाय को रखा हुआ है, ठीक है ना, आपने जो गर्म चाय रखी है, कुछ समय बाद इसमें इवोपरेशन हो रहा है और चाय ठंडी हो जाएगी। तो जब भी वाष्पीकरण होता है तो वो पदार्थ को ठंडा करता है, क्योंकि उस पदार्थ से हीट निकल जाती है। तो जब भी इवोपरेशन होता है तो पदार्थ ठंडे होते हैं और हीट उससे निकल जाती है। तो गर्मी के सम-, समय में जब हमें स्वेटिंग होती है तो पंखा चलने के कारण क्या होता है, वो पसीना जो है वो इवोपरेट होता है, और उसको इवोपरेट होने के लिए एनर्जी कहाँ से मिलती है, हमारे शरीर से। तो हमारे बॉडी की हीट जो है वो रिलीज होती है और हमको कंफर्ट फील होता है। इसके कई सारे एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि गर्मी के दिनों में मटके का पानी ठंडा रहता है, वो भी इवोपरेशन का है। आप ठंड, गर्मी के दिनों में कूलर चालू करते हैं तो कूलर भी जो है वो ठंडी हवा देता है, वो भी इवोपरेशन का एग्जाम्पल है। अगर किसी डियो की बॉटल या फिर इत्र की बॉटल अगर आप खुला छोड़ दे तो वो ठंडी हो जाती है, ये भी इवोपरेशन का आंसर है। गर्मी के दिनों में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं, ये भी इवोपरेशन या वाष्पीकरण की घटना है। तो ये सारे कॉन्सेप्ट आपको वाष्पीकरण से समझ में आएंगे। आपको बस इतना याद रखना है कि इवोपरेशन किसी भी तापमान पे हो सकता है। इवोपरेशन या वाष्पीकरण का मतलब होता है कि लिक्विड का गैस में कन्वर्ट होना, और जब वो गैस में परिवर्तित होती है तो वो सामान को, चीज़ों को ठंडा करती है और हीट रिलीज हो जाती है। बातें क्लियर हो रही हैं? चलो अगली बात हम देखते हैं। नेक्स्ट है, When water is heated from 0 degree to 10 degree Celsius, its volume. जब पानी को 0 डिग्री से 10 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो उसका आयतन बढ़ेगा, घटेगा, अपरिवर्तित रहेगा, पहले घटेगा और फिर बढ़ेगा। चलो आंसर बता दें इस प्रश्न का। हाँ, एक बार लिंक को शेयर भी कर देंगे। हाँ ठीक है, चलो इस प्रश्न का आंसर दें कि 0 डिग्री से 4 डिग्री तक आप पानी को गर्म कर रहे हो तो क्या होगा इसका वॉल्यूम। तो देखिएगा इन जनरल गोविंद जी कह रहे हैं कि इंक्रीज होगा, गोविंद प्रधान का आंसर आया है कि इंक्रीज होगा। चलिए विनीत कह रहे हैं बी, किशन कह रहे हैं ए, पवन कह रहे हैं ए। ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है और ये प्रश्न ना जाने कितनी बार एग्जाम में पूछा है। अब ग्रुप डी का पिछले 10 सालों का पेपर उठाएंगे और कम से कम आपको 5 से 6 बार ये क्वेश्चन आपको रिपीट मिलने वाला है। और सही आंसर है इसका option number D, first decrease and then increase. पहले घटता है और फिर बढ़ता है। तो ज़रा इसकी थ्योरी हम समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ज़रूरी कॉन्सेप्ट है। तो समझिएगा, जैसे कि मेरे पास कोई भी एक सॉलिड है, जैसे कि मेरे पास कोई भी एक सॉलिड है, सॉलिड जो होते हैं उनकी डेंसिटी ज़्यादा होती है, उनका घनत्व ज़्यादा होता है क्योंकि उसके मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, पास-पास होते हैं, है ना। जब आप सॉलिड को गर्म करते हो, सॉलिड को गर्म करने पर वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है। सॉलिड को गर्म करते हो तो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है। जब लिक्विड में कन्वर्ट होता है तो उसके पार्टिकल दूर दूर चले जाते हैं, मतलब इसका घनत्व कम हो जाता है, मतलब इसकी डेंसिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। यही आपको पता है, आपने बचपन से इसी कॉन्सेप्ट को फॉलो किया है कि सॉलिड जो होते हैं उनका घनत्व ज़्यादा होता है, डेंसिटी ज़्यादा होती है, और डेंसिटी ज़्यादा होती है तो आयतन कम होता है, वॉल्यूम कम होता है, मतलब कम स्पेस लेते हैं। तो आपको कोई ठोस पदार्थ है वो कम स्पेस लेगा, जबकि कोई लिक्विड पदार्थ है तो वो ज़्यादा स्पेस लेगा, क्योंकि लिक्विड की डेंसिटी तो कम होती है, घनत्व कम होता है, लेकिन वॉल्यूम, आयतन बहुत ज़्यादा होता है, वो जगह ज़्यादा घेरते हैं। बात समझ में आ रही है? तो डेंसिटी का मतलब कि किसी एरिया में कितने नंबर ऑफ पार्टिकल प्रेजेंट है वो उसका घनत्व कहलाता है। तो सॉलिड में ज़्यादा पार्टिकल है इसलिए उसका घनत्व ज़्यादा है, लिक्विड में कम पार्टिकल है इसलिए उसका घनत्व कम है। सॉलिड का आयतन कम होता है, वो कम स्थान लेता है, जबकि लिक्विड का आयतन ज़्यादा होता है, वो ज़्यादा स्थान लेता है। पहली चीज़। चलो, लेकिन सारा कॉन्सेप्ट यही है, दुनिया की हर चीज़ ऐसे ही काम करती है एक्सेप्ट वाटर। पानी का कॉन्सेप्ट अलग है। अब पानी के बारे में बात करते हैं।
देखिएगा, जैसे कि पानी है हमारे पास, लिक्विड है, आप लिक्विड को ठंडा करना शुरू कीजिए। आप लिक्विड को धीरे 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 क्या कीजिए, ठंडा कीजिए और इसको बर्फ में कन्वर्ट करते हैं। तो लिक्विड को आप किसमें कन्वर्ट करना चाहते हो? बेसिकली लिक्विड को हम सॉलिड में कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो लिक्विड को आप ठंडा कर रहे हैं, ठंडा कर रहे हैं, तो चार डिग्री सेल्सियस तक आपने पानी को ठंडा किया। तो आप देखेंगे जैसे जैसे लिक्विड को हम ठंडा कर रहे हैं उसके पार्टिकल्स पास पास आ रहे हैं, मतलब घनत्व बढ़ता जा रहा है और आयतन कम होता जा रहा है। तो पानी का जो डेंसिटी है वो चार डिग्री सेल्सियस पे सबसे ज़्यादा होता है। पानी का घनत्व, ये प्रश्न भी आता है कि पानी का घनत्व सबसे ज़्यादा कब होता है, तो पानी का घनत्व चार डिग्री सेल्सियस पे सबसे ज़्यादा है। अच्छा, घनत्व सबसे ज़्यादा है तो वॉल्यूम सबसे कम होगा, आयतन सबसे कम होगा। तो चार डिग्री सेल्सियस पे डेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है और वॉल्यूम सबसे कम होता है। लेकिन चार डिग्री सेल्सियस से ज़ीरो डिग्री सेल्सियस तक की कहानी कुछ और होती है। जब चार डिग्री सेल्सियस से ज़ीरो डिग्री सेल्सियस तक पानी को आप ठंडा करते हो तो पानी का स्पेशल नेचर होता है कि इसका आयतन बढ़ना शुरू हो जाता है और घनत्व कम होना शुरू हो जाता है। आपने देखा होगा बर्फ को अगर आप पानी में डालते हो तो बर्फ डूबती नहीं है, बर्फ जो होती है वो पानी के ऊपर फ्लोट करती है। क्यों करती है? क्योंकि उसका घनत्व कम होता है और आयतन ज्यादा होता है। तो चार डिग्री से जीरो डिग्री सेल्सियस तक जब आप पानी को ठंडा करते हैं तो इसका घनत्व क्या होता है? कम होता है और आयतन बढ़ना शुरू होता है। तो अगर प्रश्न आता है कि पानी का घनत्व सबसे कम कब होगा तो जीरो डिग्री सेल्सियस पे होगा, और पानी का घनत्व सबसे ज्यादा कब होगा तो चार डिग्री सेल्सियस पे होगा। तो पानी का घनत्व जीरो डिग्री सेल्सियस पे सबसे कम होता है, इसलिए जो बर्फ होती है वो पानी के ऊपर क्या करती है? फ्लोट करती है, तैरती है, जबकि आयतन बढ़ जाता है, इसलिए जो बर्फ होती है वो ज़्यादा स्थान लेती है, ज़्यादा स्पेस लेती है। अब प्रश्न की तरफ चलते हैं कि जीरो डिग्री से दस डिग्री तक की कहानी हो रही है, तो पहले देखो घट रहा था और फिर बढ़ रहा था। आयतन पूछा है तो पहले आयतन घटेगा फिर बढ़ेगा, इस तरीके से दोनों बातें होंगी। ठीक है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। चलो अगला प्रश्न देख लेते हैं। Isotopes are those atom of the same element which have. Isotope उन तत्वों के परमाणु होते हैं जिनके परमाणु द्रव्यमान समान है, परमाणु संख्या अलग है, परमाणु द्रव्यमान भिन्न है लेकिन परमाणु संख्या समान है, परमाणु संख्या और परमाणु द्रव्यमान दोनों समान है या इनमें से कोई नहीं। Isotope. Good evening Umesh Kushwaha. अभी प्रेम शंकर यादव जी क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट? चलो सुष्मिता जी जय माता दी। चलो इस प्रश्न का आंसर करेंगे कि आइसोटोप और आइसोबार क्या होते हैं। चलो हिंदी और इंग्लिश दोनों में इस बात को मैं क्लियर कर देती हूँ, जिससे ये कंफ्यूजन भी आज खत्म हो जाएगा, आइसोटोप और आइसोबार। ठीक है, आइसोटोप और आइसोबार। आइसोटोप का मतलब होता है समस्थानिक। हिंदी में क्या बोलते हैं इनको? समस्थानिक बोलते हैं। समस्थानिक, जिनके स्थान समान हो वो समस्थानिक हैं, आइसोटोप है। आइसोबार मतलब समभारिक, जिनके भार समान होते हैं वो आइसोबार कहलाते हैं। नाम में ही आंसर छुपा होता है, समस्थानिक, आइसोटोप और समभारिक मतलब आइसोबार। ठीक है, तो समस्थानिक मतलब आइसोटोप जिनके एटॉमिक नंबर तो सेम होते हैं लेकिन एटॉमिक मास अलग-अलग होते हैं। जिनके एटॉमिक नंबर तो सेम होते हैं लेकिन एटॉमिक मास अलग-अलग होते हैं वो आपके आइसोटोप कहलाते हैं। जबकि आइसोबार क्या कहलाते हैं? समभारिक, जिनका एटॉमिक मास समान होता है लेकिन एटॉमिक नंबर अलग-अलग होते हैं, लेकिन एटॉमिक नंबर क्या होते हैं? अलग-अलग होते हैं। अब प्रश्न है आइसोटोप मतलब समस्थानिक, मतलब जिस, जिनका स्थान समान हो, मतलब एटॉमिक नंबर सेम हो बट एटॉमिक मास अलग-अलग हो। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, बिल्कुल गोपाल जी, जो आपका सीबीटी टू होगा उसमें भी ये हेल्पफुल होगा और ग्रुप डी में भी हेल्पफुल होगा। तो सीबीटी टू को भी ध्यान में रखा है मैंने और ग्रुप डी को भी ध्यान में रखा है, तो दोनों के हिसाब से यहाँ पर हम सीरीज को डिस्कस कर रहे हैं और हर एक प्रश्न को इसलिए मैं थोड़ा सा डिटेल में आपको बता रही हूँ। तो आइसोटोप और आइसोबार आपको क्लियर हो चुके हैं, ठीक है। चलो अगला प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पे radio activity is measured by, रेडियोधर्मिता किसके द्वारा मापी जाती है? अब रेडियो एक्टिविटी की खोज जो है वो मैडम क्यूरी और बेकुरल ने की थी। तो बेकुरल और मैडम क्यूरी के द्वारा रेडियो एक्टिविटी की खोज की गई थी। रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स वो होते हैं जिनसे अल्फा, बीटा, गामा किरणें उत्सर्जित होती हैं। अगर आप पृथ्वी के अंदर जाते हैं तो पृथ्वी के अंदर जाने पे, मतलब आपके क्रस्ट के बाद मेंटल और मेंटल के बाद कोर पे जाने पे आप देखते हैं कि पृथ्वी के अंदर जाने पर तापमान इंक्रीज होता है, टेम्परेचर इंक्रीज होता है। रीजन क्या है? क्योंकि अंदर जो है वो रेडियो एक्टिव एलिमेंट प्रेजेंट है। रेडियो एक्टिव एलिमेंट जो होते हैं उनसे alpha, beta, gamma rays release होती, जो कि हमारे पृथ्वी के तापमान को बढ़ाते हैं। इसलिए पृथ्वी के अंदर जाने पे तापमान बढ़ता है और अंदर जो चट्टानें होती हैं वो पिघली हुई अवस्था में पाई जाती हैं। और पृथ्वी के अंदर जो चट्टानें पिघली हुई अवस्था में पाई जाती हैं उनको हम मैग्मा कहते हैं। क्या कहते हैं उनको हम? मैग्मा। और जब कभी वॉल्केनो आता है, जब कभी ज्वालामुखी फटता है, तो यही मैग्मा पृथ्वी पर आ जाता है, जिसको आप फिर लावा बोलने लगते हो। तो पृथ्वी के नीचे मैग्मा होता है, पृथ्वी के ऊपर आने के बाद इसको हम लावा बोलते हैं। ठीक है, अब प्रश्न था, गुड आफ्टरनून, बिल्कुल धीरेन्द्र सिंह का आंसर सही आया है, गीगर काउंटर। तो गीगर काउंटर की मदद से रेडियो एक्टिविटी को मेजर किया जाता है। ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। चलो अगला प्रश्न देख लेते हैं।
Which type of the colloidal system is expressed in the fog? कोहरा किस प्रकार का कोलाइडल सॉल्यूशन है? Liquid in a gas, gas in a liquid, solid in a gas या लिक्विड इन लिक्विड। आप लोगों ने एरोसॉल, जेल, सॉल, है ना, इमल्शन, इन सबको पढ़ा होगा। अलग-अलग जो मिक्सचर होते हैं, जैसे कि सॉलिड में गैस का मिक्सचर, गैस में सॉलिड का मिक्सचर, मिक्सचर, लिक्विड में लिक्विड का मिक्सचर, तो अलग-अलग यहाँ पे फॉर्मेशन होता है। आपको बताना है कि जो फॉग है, कोहरा है, वो क्या है। अच्छा धीरेन जी, ठीक है। <laughs> चलिए इस प्रश्न का आंसर करेंगे कि फॉग क्या है। कोहरा, धूम, स्मोक। देखिएगा कोहरा क्या होता है। बेसिकली गैस जो होती है हमारे एटमॉस्फेयर में, जब गैस है और गैस में स्मॉल स्मॉल से पानी के ड्रॉपलेट्स हैं, वही तो आपकी स्मोक है, वही तो कोहरा या फॉग है। तो अब बताइए कि क्या होता है। विनीत कह रहे हैं कि सी होता है। किशन गुप्ता जी, अभी तक तो ग्रुप डी की कोई जानकारी नहीं है, अभी तो कोविड के कारण एसएससी, सीजीएसएल, सीएचएसएल का एग्जाम भी पोस्टपोन हो गया है, सारे एग्जाम अभी डिले हो रहे हैं। यूपीएससी तक का जो इंटरव्यू था वो डिले हो गया है। दिल्ली पुलिस का जो आपका फिजिकल होना था वो भी जून में चला गया है, जबकि अप्रैल में फिजिकल होना था। तो अभी तक ग्रुप डी का ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, अगर आएगा तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। राजेश कुमार जी बिल्कुल। चलिए तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, गैस में एक तरल पदार्थ। तो गैस में जो छोटे-छोटे से पानी के ड्रॉप्स होते हैं उसको ही आपने क्या कहा है? फॉग कहा है या स्मोक कहा है। तो liquid in a gas. Fog या स्मोक क्या है, कोहरा क्या है, तो आप कहेंगे लिक्विड इन अ गैस। सही आंसर है ऑप्शन ए। बी कैसे होगा? तरल में गैस थोड़ी ना है, गैस में तरल है। मैंने कहा ना एटमॉस्फेयर में हमारे गैसेस हैं, इन गैसेस में जब स्मॉल स्मॉल से पानी के ड्रॉप्स होते हैं उसको फॉग बोलने लगते हो। तो तरल में गैस नहीं है, गैस में तरल है। बात समझ रहे हो ना? गैस ज्यादा है और उसमें कुछ पानी के ड्रॉप्स हैं, तो गैस में एक तरल पदार्थ, लिक्विड इन अ गैस। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, ना कि बी। ठीक है, पहली चीज तो ये समझिए, ये क्लियर हुआ। अब देखिएगा मैंने यहाँ पे एक लिस्ट भी बना दी है कि किसको क्या कहेंगे, किसको क्या कहेंगे। अब सॉलिड और सॉलिड को मिलाओगे, जैसे कि जेम स्टोन है, कोई भी दो सॉलिड पदार्थों को आपस में मिला लो, तो सॉलिड को सॉलिड में मिलाने पे सॉलिड सॉल बनता है, तो सॉलिड को सॉलिड में मिलाने पर सॉलिड सॉल बनता है। अब यहाँ पे बोला है सॉलिड और लिक्विड, तो देखिएगा लिक्विड में आप पहले इस वाले को लेना है, मीडियम को लेना है और बाद में इसको लेना है, ठीक है ना। हम लिक्विड में सॉलिड को मिला रहे हैं, जैसे कि पानी है और पानी में थोड़ा सा मिट्टी मिला दो तो क्या बन जाएगा, कीचड़ बन जाएगा। पानी में थोड़ा सा क्या मिला दो, मिट्टी मिला दो तो क्या बन जाएगा, कीचड़ बन जाएगा। तो कीचड़ क्या हो जाएगा, एक सॉल हो जाएगा।
पेंट क्या होगा? एक सॉल होगा, तो लिक्विड में सॉलिड, तो लिक्विड और सॉलिड सॉल होगा। अब देखिए एटमॉस्फेयर में गैसेज हैं इतनी सारी, और इन गैसेज में क्या होता है, गाड़ियों से निकलने वाला धुआँ, लेड के पार्टिकल, साथ ही साथ कारखानों से निकलने वाला धुआँ शामिल हो जाता है। जो लोग स्मोक करते हैं, डस्ट पार्टिकल होते हैं, वो सब भी हमारे सॉलिड के फॉर्म में गैस में मिल जाते हैं। तो गैस में जब सॉलिड मिलती है, गैस में जब सॉलिड मिलता है तो क्या बनता है, एरोसॉल बनता है। क्या गैस में जब सॉलिड, अपन बोलते हैं ना कि जब पोल्यूशन ज़्यादा होता है, प्रदूषण ज़्यादा होता है, कारखानों से, गाड़ियों से धुआँ ज़्यादा निकलता है, तो अपन बोलते हैं कि एरोसॉल की मात्रा पर्यावरण में ज़्यादा हो गई है। एरोसॉल जो होता है वो हमारे लिए डेंजरस होता है। तो गैस में सॉलिड का मिलना एरोसॉल कहलाता है, जिसका एग्जाम्पल क्या है, स्मोक और डस्ट। अब सॉलिड में लिक्विड का मिलना, तो सॉलिड में लिक्विड क्या कहलाता है, जेल कहलाता है, जैसे कि चीज़, बटर। लिक्विड में लिक्विड, तो लिक्विड में लिक्विड ये इंपॉर्टेंट है, इसके सामने स्टार लगा लेंगे। लिक्विड में लिक्विड जो है वो इमल्शन कहलाता है, पायस कहलाता है। क्या कहलाता है, पायस या इमल्शन कहलाता है, जैसे कि मिल्क। गैस और लिक्विड को मिलाओगे तो भी क्या बनेगा, एरोसॉल, जैसे कि आपका क्लाउड्स, आपका फॉग। तो फॉग भी क्या है, एरोसॉल है। गैस में क्या मिलाया है, लिक्विड मिलाया है। गैस में क्या मिलाया है, लिक्विड मिलाया है, तो एरोसॉल बना, जैसे कि कोहरा हो गया, बादल हो गए, मिस्ट हो गई, ये सब क्या है, एरोसॉल है। ठीक है, अगला सॉलिड में गैस, तो सॉलिड में गैस जैसे कि स्पंज का टुकड़ा देता है ना, रबड़ का टुकड़ा सॉलिड होता है, उसके अंदर क्या भर जाती है, गैस भर जाती है, उसको दबाओ तो गैस निकल जाती है, छोड़ो तो वापस गैस भर जाती है। तो वो स्पंज का टुकड़ा क्या है आपका, सॉलिड सॉल है। अब लिक्विड में गैस मिलाओ तो लिक्विड में गैस बना मिलाने से फॉर्म बनता है। जो आपकी शेविंग क्रीम वगैरह होती है वो फॉर्म का एग्जाम्पल होती है, जो शेविंग क्रीम होती है वो फॉर्म का एग्जाम्पल होती है। तो ये लिस्ट ज़रा याद कर लेना, ये लिस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लेना। इस वाले में इसको मिला रहे हैं, है ना, सेकंड वाले को फर्स्ट में मिला रहे हैं, और क्या क्या बन रहा है आप खुद एनालिसिस करके आंसर कर सकते हो। तो इतनी चीज़ क्लियर है। चलो अगला प्रश्न देख लेते हैं। Which one of the following vitamin and deficiency diseases is wrongly matched? इनमें से कौन सा पेयर गलत मैच है? Calciferol, osteomalacia, niacin, pellagra, cobalamin, anaemia, riboflavin, beriberi. कौन सा पेयर यहाँ पर गलत है? मैंने आपको इसके पहले एक लिस्ट भी दी थी जिसमें हमने विटामिन और उससे होने वाले डिसीजेस के बारे में डिस्कशन किया था। हाँ विनीत जी, पायस मिल्क पायस होता है। तो देखिएगा, तो कैल्सीफेरॉल मतलब विटामिन डी, तो विटामिन डी की कमी से क्या होती है, हड्डियाँ कमजोर हो जाती है। तो अस्थि, अस्थि मतलब क्या होता है, हड्डियाँ होती हैं, बोन है ना, बोन्स होती हैं, तो बिल्कुल ए पेयर बिल्कुल सही है। नियासिन मतलब vitamin B three, vitamin B three को हम नियासिन कहते हैं और इससे प्लेग्रा होता है, ये बात भी सही है। Vitamin B twelve, vitamin B twelve को कोबालमिन कहते हैं, इसमें कोबाल्ट पाया जाता है जिससे एनीमिया होता है, मतलब ये वाला पेयर भी सही है। राइबोफ्लेविन, तो राइबोफ्लेविन विटामिन बी टू को कहते हैं, जबकि विटामिन बी वन को थाइमिन कहते हैं, और थाइमिन की कमी से बेरी बेरी होता है। तो विटामिन बी वन मतलब थाइमिन की कमी से बेरी बेरी होता है, तो ऑप्शन जो डी होगा वो गलत हो जाएगा। बिल्कुल सुशील जी, थाइमिन की कमी से बेरी बेरी होता है, तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा option number D. A, B और सी बिल्कुल सही है, डी ऑप्शन गलत है। ठीक है, बिल्कुल आराम से पढ़िए। पवन तोमर जी बिल्कुल डी सही आंसर है। Sudhir Kumar D is the right answer. अगला प्रश्न देखते हैं। क्लोव इज लौंग। लौंग क्या है? लौंग अपन लोग खाते हैं, पान वान में भी लगी होती है लौंग। Bud of stem, bells of root, flower buds या फिर शीट। तो लौंग क्या है? तो लौंग कुछ इस तरीके से दिखाई देती है, है ना, ऐसा कुछ फ्लावर जैसी दिखाई देती है लौंग, क्योंकि लौंग एक क्या है, फ्लावर वर्ड है, मतलब फूल है। तो क्लोव क्या है? एक फूल है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए अब इसका अगर हम क्लोव का, लौंग का नाम देखेंगे तो इसका बोटेनिकल नेम जो हो जाएगा वो युगनी, क्या हो जाएगा? युगनिया कैरियोफाइल्टा। ठीक है। Cork is obtained from which of the following plant? Cork हमें किस पौधे से प्राप्त होता है? तो बेसिकली यहाँ से दो प्रश्नों के आंसर आपको मिलेंगे। कॉर्क जो है वो ओक की ट्री से मिलता है, तो ओक का जो पेड़ है उससे आपको कॉर्क मिलता है। अब आपको बताना है कि ओक का साइंटिफिक नेम क्या है, तो आपका आंसर मिल जाएगा। फ्लावर होता है धीरेन्द्र कुमार जी, लौंग अपन बोलते हैं ना लौंग का फूल, तो फ्लावर होता है, बर्ड नहीं होता है, फ्ला-, क्या होता है? फ्लावर होता है। ठीक है धीरेन्द्र सिंह, चलो इस प्रश्न का आंसर कर देंगे हम। उमेश कह रहे हैं ऑप्शन सी, अर्पिता जी कह रही हैं ऑप्शन सी, और बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। क्वाकर्स, कॉर्क हमको क्वाकर्स पेड़ से मिलता है, क्वाकर्स को हम ओक ट्री के नाम से भी जानते हैं, ओक पेड़, ओक ट्री। हाँ, थोड़े से टफ नाम होते हैं। The characteristics odour of garlic is due to. लहसुन जब हम छीलते हैं और लहसुन से हमको एक अलग प्रकार की गंध मिलती है, किसके कारण? Chloro compound, sulphur compound, fluoride compound या फिर एसिटिक एसिड। तो लहसुन की जो गंध होती है वो किस गैस के कारण होती है? बिल्कुल विनीत मिश्रा जी, इंडोनेशिया हो गया और जंजीबार हो गया। तो विनीत मिश्रा जी आप सही कह रहे हैं, इंडोनेशिया जंजीबार जो है वो लौंग का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है। ठीक है, मसालों की खेती ई-, अ, ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी मसालों के लिए भारत पे और इंडोनेशिया के साथ व्यापार किया करती थी।
ठीक है, चलो इस प्रश्न का आंसर करेंगे हम। तो सल्फर कह रहे हैं अमित कुमार चौधरी, पवन कह रहे हैं बी, विनीत मिश्रा कह रहे हैं बी, और बिल्कुल सही आंसर है प्रगति जी सल्फर। तो जो लहसुन की गंध होती है वो सल्फर कंपाउंड के कारण होती है, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारे पास, मिर्च में तीखापन किसके कारण होता है? जो मिर्च होती है तो मिर्च में विटामिन सी भी पाया जाता है, इस बात को याद रखिएगा। ये प्रश्न आया था कि मिर्च में कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो मिर्च में विटामिन सी पाया जाता है। अब मिर्च में जो तीखापन होता है वो किसके कारण है? लाइकोपिन के कारण, कैप्सा, कैप्साइसिन के कारण, कैरोटिन के कारण, एंथ्रोसाइनिन के कारण। किसके कारण लुंग, किसके कारण मिर्च में तीखापन होता है? चलिए, तो बिल्कुल सही आंसर है। देखो लाइकोपिन जो होता है, लाइकोपिन आपको टमाटर में मिलेगा। लाइकोपिन जो होता है वो टमाटर में होता है और ये कैंसर से लड़ने में हमारी मदद करता है। ठीक है, अब यहाँ पे मिर्ची की बात हो रही है, कैरेटिन को देख लेते तो कैरेटिन आपको गाजर में मिलेगा। कहाँ मिलेगा? कैरेट में या गाजर में। गाजर में आपको कैरेटिन मिलेगा और कैप्साइसिन में आपको तीखापन मिलेगा। जो मिर्ची का तीखापन है उसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Option number B बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, चलिएगा अगला प्रश्न है हमारे पास, rearing silk worm is known as. रेशम के कीड़ों के पालन को क्या कहा जाता है? एपीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, सेरिकल्चर या फिर फ्लोरिकल्चर। मधुमक्खी पालन को आप सभी जानते हैं, एपीकल्चर के नाम से जानते हैं। आपको बताना है कि सिल्क वॉर्म मतलब रेशम के कीड़ों को पालना क्या कहलाता है। देखो वीडियो को अंत तक देखना क्योंकि अंत में एक प्रैक्टिस क्वेश्चन है जिसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे, है ना। और सुबह साढ़े छः बजे जुड़ना नहीं भूलेंगे आप करंट अफेयर्स के लिए, क्योंकि अभी आपके पास समय है, आप अपने करंट अफेयर्स को अच्छा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। तो बिल्कुल सही आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर सी। बिल्कुल गोपाल जी, हम डेली क्वेश्चन लेते हैं और डेली कमेंट में आपको आंसर करना होता है। तो यहाँ पे सेरिकल्चर बिल्कुल सही आंसर है। एपीकल्चर मतलब मधुमक्खी पालन, हॉर्टिकल्चर मतलब बागवानी करना, study of fruits and vegetables, flowers, sericulture मतलब सिल्क वॉर्म या फिर रेशम के कीड़ों को पालना, और फ्लोरिकल्चर जो है स्टडी ऑफ फ्लावर्स कहलाता है फॉर द डेकोरेशन वर्क। अगला है chemically plaster of Paris is, जो प्लास्टर ऑफ पेरिस जिसको आप पीओपी के नाम से जानते हो, इसका फॉर्मूला क्या होता है? Calcium sulphate, calcium carbonate, calcium oxide oxide या फिर कैल्शियम ऑक्सलेट। चलो एक और छोटा सा प्रश्न यहाँ पे ऐड कर देते हैं। ये जो कैल्शियम ऑक्सलेट दिख रहा है इसके कारण किडनी में स्टोन होता है। तो ये प्रश्न भी आता है कि किडनी में स्टोन होने का रीजन क्या है, तो कैल्शियम ऑक्सलेट के कारण किडनी में स्टोन होता है। अब आपको बताना है कि पीओपी का फॉर्मूला क्या है। चलो आंसर कर दो। ओके सुधीर कुमार जी, राजेश जी, मैंने डिटेल में सारे टॉपिक डिस्कस किए हैं, लेकिन उसकी प्लेलिस्ट नहीं, आप पूजा महेंद्र सर्च करेंगे तो आपको सारे टॉपिक वहां पर मिल जाएंगे। गोपाल जी, डेली शाम को चार बजे जो है वो ग्रुप डी वाली क्लास होती है। पीडीएफ के लिए परेशान नहीं होना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, उस लिंक पे क्लिक करोगे तो पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। और सही आंसर आ चुका है calcium sulphate. Calcium sulphate POP plaster of Paris. तो calcium sulphate S A C O four C sorry C A S O four calcium sulphate hemihydrate one by two H two O. तो ये जो फॉर्मूला है ये आपको किसका फॉर्मूला दिख रहा है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का दिख रहा है। अगर इस फॉर्मूले को थोड़ा सा चेंज करते हैं, कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट, तो ये जिप्सम है। तो देखो जिप्सम और प्लास्टर ऑफ पेरिस में थोड़ा सा अंतर है, यहाँ पर आधा एच टू ओ है, यहाँ पर दो एच टू ओ है। तो जिप्सम और प्लास्टर ऑफ पेरिस दोनों का फॉर्मूला आपके सामने लिख दिया है, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। आधे को क्या पढ़ते हो? हेमीहाइड्रेट पढ़ते हो, ठीक है, और दो को क्या पढ़ते हो? डाईहाइड्रेट पढ़ते हो। तो ये जिप्सम हो गया आपका, सीमेंट वगैरह में अपन जिप्सम यूज करते हैं, और ये प्लास्टर ऑफ पेरिस हो गया। स्टैच्यू बनाने में, घर में आपका घरों में जो प्लास्टर होता है उसमें प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किया जाता है। Thank you Abhimanyu ji. Dhirendra ji ऐसा कुछ नहीं है, आप भी पढ़ेंगे, आपका भी सारा नॉलेज अपडेट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, monazite is an ore of. Monazite किसका एक अयस्क है? जिरकोनियम, थोरियम, टाइटेनियम या फिर आयरन? आयरन तो नहीं हो सकता क्योंकि आयरन के अयस्कों के बारे में आप जानते हैं हेमेटाइट और मैग्नेटाइट। हेमेटाइट और मैग्नेटाइट जो होते हैं वो आयरन के ओर होते हैं, आयरन के अयस्क होते हैं। आपको बताना है कि monazite is an ore of, monazite किसका एक अयस्क है। बेसिकली मोनोजाइट जो है वो सैंड में पाया जाता है, रेत में पाया जाता है। जो केरला वगैरह में हमारे बीचेस जो है, रेत है, वहां पर आपको मोनोजाइट मिलेगा। और इस मोनोजाइट से आप क्या बना लोगे? थोरियम बना लोगे। और थोरियम एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट हो जाएगा जिसका उपयोग आप नाभिकीय अभिक्रियाओं में करने लगोगे, न्यूक्लियर फ्यूजन कराने लगोगे, ठीक है। तो thorium is the right answer. सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. Very good Rajesh Kumar, बिल्कुल सही। नदीम, गोपाल, कृष्ण, विनीत, सुशील, चलो सुष्मिता, राजेश, बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देख लेते हैं यहाँ पे, सुनिएगा। If a boy is sitting in a train which is moving at a constant velocity, throw a ball straight up into the air, the ball will. यदि कोई लड़का एक ट्रेन में बैठा हुआ है और ट्रेन एक नियत वेग से चल रही है, वह गेंद को सीधे हवा में फेंकता है तो गेंद उसके सामने गिरेगी, उसके पीछे गिरेगी, हाथ पर गिरेगी या इनमें से कुछ भी नहीं होगा। ये बहुत अच्छा एक फिजिक्स का क्वेश्चन बनता है, इस प्रश्न का आंसर देंगे।
कभी ऐसा करके देखिएगा, ट्रेन में बैठे हो तो बॉल को ऊपर उछाल कर देखिएगा और देखिएगा कि बॉल आपके हाथ में वापस कैच आती है या नहीं आती, आगे गिर रही है, पीछे गिर रही है या हाथ पे गिर रही है। पवन कह रहे हैं फॉल इन अ हैंड, बिल्कुल सही बात है, फॉल इन द हैंड। तो प्रश्नों को देखो, तीन प्रश्न में बता रही हूँ, अच्छे से समझिएगा। अगर आप ट्रेन में बैठे हैं और ट्रेन सडनली एक्सेलरेट हो जाती है, तेजी से चलने लगती है और आप बॉल को उछालते हो तो बॉल पीछे की तरफ गिरेगी, ठीक है। अगर आपने बॉल को उछाला और हमारी ट्रेन की स्पीड जो है वो धीमी हो गई, ठीक है, धीमी हो गई तो बॉल जो है वो आगे की तरफ गिरेगी। लेकिन आपने बॉल को उछाला और ट्रेन कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ चल रही थी तो बॉल आपके हाथ पे गिरेगी। बात समझ में आई? तो तीनों प्रकार से क्वेश्चन को फ्रेम किया जा सकता है, तो इन तीनों बात को याद रखना है। अच्छा, क्रिकेटर अच्छा होगा तो कैच करेगा, ठीक है। तो जब एक्सेलरेट होगी तो बॉल पीछे गिरेगी, धीमे चलेगी ट्रेन तो बॉल आगे गिरेगी, और कांस्टेंट स्पीड के साथ ट्रेन चल रही है तो बॉल आपके हाथ पर गिरेगी। तो C is the right answer, fall into hand. Next question, for a body moving with non uniform acceleration, असमान त्वरण के साथ चलने वाली वस्तु के लिए displacement time graph is linear, displacement time graph is non linear, velocity time graph is non linear, velocity time graph is linear. अब लीनियर और नॉन लीनियर ग्राफ क्या होते हैं? तो लीनियर ग्राफ वो होते हैं जो स्ट्रेट लाइन में, सॉरी, लीनियर ग्राफ वो होते हैं जो स्ट्रेट लाइन में आपको दिखाई देते हैं, मतलब एक चीज बढ़ रही है तो दूसरी चीज भी बढ़ रही है, ये आपका लीनियर ग्राफ होता है। और नॉन लीनियर ग्राफ जो है वो अप डाउन अप डाउन कुछ भी हो सकता है। तो लीनियर और नॉन लीनियर ग्राफ ये होते हैं। अब आपको बताना है कोई भी वस्तु है जो नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेट हो रही है, कभी तेज भाग रही है, कभी धीमी हो रही है, कभी ब्रेक लगा रही है, कभी एक्सेलरेशन कर रही है, तो इसके केस में आपका जो ग्राफ होगा वो कैसा होगा? तो नॉन यूनिफॉर्म है तो ऑब्वियस सी बात है हमारा जो ग्राफ होगा वो यूनिफॉर्म नहीं होगा, हमारा ग्राफ जो है वो नॉन लीनियर होगा। बात क्लियर है ना? आप घर से निकले, पहले 80 किलोमीटर से भाग रहे थे, फिर रास्ते में गाय आ गई, आपने ब्रेक लगा दिया, फिर हाईवे आ गया, आपने एक्सेलरेट कर दिया, समझ रहे हो ना? तो आपकी गाड़ी में बार बार क्या हो रहा है, ब्रेक लग रहा है, एक्सेलरेशन हो रहा है, मतलब नॉन यूनिफॉर्म स्पीड है आपकी, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, तो आपका ग्राफ भी कैसा होगा, नॉन लीनियर होगा। अब नॉन लीनियर तो है, तो ये ग्राफ किस किस के बीच में होगा? तो एक्सेलरेशन क्या होता है? तो एक्सेलरेशन मतलब त्वरण, त्वरण मतलब वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। Change in velocity with respect to time, change in velocity with respect to time जो है वो त्वरण कहलाता है, है कि नहीं? वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। तो आपका जो नॉन लीनियर ग्राफ होगा वो वेलोसिटी और टाइम के बीच में होगा, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा, पहली चीज। अब इसकी यूनिट देख लेते हैं, तो यूनिट है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो एक्सेलरेशन की यूनिट क्या होती है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होती है।
साथ ही साथ M zero L T minus two इसका एम एल टी फॉर्मूला होता है। तो L T minus two acceleration का विमीय सूत्र क्या होगा? एल टी माइनस टू होगा। ये कॉन्सेप्ट क्लियर आया, ठीक है। अगर यहीं पे बोला जाता अगर एक बॉडी मूव हो रही है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के साथ तो ग्राफ कैसा बनेगा, तब आपका आंसर हो जाता कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ जो है वो लीनियर होगा। बस एक नॉन शब्द हटा देने से आपका आंसर चेंज हो जा रहा है, समझ पा रहे हो? अगर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है तो लीनियर ग्राफ बनेगा वेलोसिटी और टाइम के बीच में, और अगर नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है तो वेलोसिटी और टाइम ग्राफ कैसा होगा, नॉन लीनियर होगा। जैसे धीरेन जी, अ, अ, अगर हम बात करें, हाँ, ट्रेन भी यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन आप ले सकते हैं। साथ ही साथ अगर हम किसी सैटेलाइट की बात कर रहे हैं, कोई भी चीज़ जो एक कांस्टेंट स्पीड के साथ ही चल रही है वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन कहलाएगा। अगली बात यहाँ पे कर लेते हैं, a group of archaebacteria is use to production of. Archaebacteria का समूह किसके उत्पादन में जरूरी होता है? एथेन, मीथेन, एसिड या अल्कोहल? ओके गोपाल पाटिल जी, आप बाद में देख लीजिएगा। देखिएगा ये जो बैक्टीरिया है आर्चे बैक्टीरिया, इसका उपयोग हम मीथेन के उत्पादन में करते हैं। किसके उत्पादन में? ऑप्शन नंबर बी, मीथेन के उत्पादन में करते हैं। ओके सुशील जी, कोई दिक्कत नहीं है, आप रिकॉर्डिंग देख लीजिएगा। किसके उत्पादन में करते हैं? मीथेन। मीथेन का फॉर्मूला सी एच फोर होता है। मीथेन को मार्स गैस भी कहते हैं, बायोगैस भी कहते हैं मीथेन को। मीथेन को फायर डंप गैस के नाम से भी जाना जाता है। मीथेन एक ग्रीन हाउस गैस भी कहलाती है। मीथेन एक ग्रीन हाउस गैस भी कहलाती है, ठीक है। तो बिल्कुल सी एच फोर सही आंसर हो जाएगा। तो आर्चे बैक्टीरिया में प्रोटीन जैसे कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली मतलब सेल मेम्ब्रेन, सेल वॉल पाई जाती है, और ये क्या करती है, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस के साथ मिलकर मीथेन बाय प्रोडक्ट के रूप में बनाती है। तो इस बैक्टीरिया से आपको मीथेन मिलेगा। तो सही आंसर हो जाएगा सी एच फोर मीथेन। अगला है गैसोहॉल इज. गैसोहॉल क्या है? इथाइल अल्कोहल और पेट्रोल, नेचुरल गैस और ethyl alcohol, any gas dissolve in alcohol, ethyl alcohol and the kerosene oil. किसको गैसोहॉल कहते हैं? तो बेसिकली देखिएगा हमारे जो पेट्रोल होते हैं उनमें यहाँ लेड मिलाया जाता है, और लेड जो है वो वायु प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होता है, क्योंकि लेड जो होता है वो हमारे नर्वस सिस्टम को इफेक्ट करता है। तो भारत सरकार चाहती है कि इस लेड पर हम कंट्रोल कर सकें। तो हम क्या करने लगे हैं, अब हम पेट्रोल में लेड की जगह एथिल अल्कोहल को मिलाने लगे हैं, मतलब C two H five O H. C two H five O H को आप एथिल अल्कोहल कहते हैं, इसको मिलाने लगे हैं और इसको ही हम गैसोहॉल के नाम से जानते हैं। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए।
राजेश जी, गोविंद, पवन, सुधीर, विनीत, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, गैसोहॉल टेन परसेंट गैसोलीन और इथेनॉल होता है, पेट्रोल होता है इसमें। ठीक है, Which one of the following is used as the anti freeze for the automobile engine? निम्नलिखित में से कौन सा ऑटोमोबाइल इंजन के लिए एंटी फ्रीज के रूप में काम करता है? देखिएगा, ठंडे क्षेत्रों की बात करते हैं, लेह लद्दाख में, साइबेरिया के एरिया में, आर्कटिक और अंटार्कटिक रीजन में अगर आपकी गाड़ी खड़ी हुई है और उसमें पेट्रोल भरा हुआ है, वहां पर इतनी ठंडी है कि आपका पेट्रोल टैंक में ही जम सकता है। अब गाड़ी को स्टार्ट कैसे करोगे? इंजन तो स्टार्ट होने से रहा। तो हमको हमारा पेट्रोल या हमारा फ्यूल गाड़ी के टैंक में जमे ना, इसलिए हम एंटी फ्रीजिंग एलिमेंट्स भी मिलाते हैं। तो आपको बताना है कि एंटी फ्रीजिंग एलिमेंट कौन सा है। बिल्कुल बिल्कुल प्लम्बम कहते हैं धीरेन्द्र सिंह जी, लेड को प्लम्बम कहते हैं और पीबी से डिनोट करते हैं, प्लम्बम कहते हैं, बी पीबी कहते हैं। ठीक है, सही आंसर गोपाल कह रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, और बिल्कुल मैं गोपाल के साथ जाऊंगी, विनीत मिश्रा भी कह रहे हैं option number D. Ethylene glycol, ethylene glycol को मिलाया जाता है anti freezing element. Anti freezing element की तरह आप किसको मिलाएंगे? तो एथिलीन ग्लाइकॉल को मिलाएंगे। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, एथेनॉल को नहीं मिला रहा है, एंटी फ्रीजिंग एलिमेंट है एथिलीन ग्लाइकॉल। अगला प्रश्न देख लेते हैं तो फिर, which one of the following is not correct? इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? Theory of evolution was proposed by the Charles Darwin. The breaking apart of the nucleus of an atom is called the fusion. एक परमाणु के नाभिक के अलग-अलग टूटने को संलयन कहा जाता है। Dry ice is nothing but a solid carbon dioxide. Telephone was inverted by, invented by the Graham Bell. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है? चलो इस प्रश्न का आंसर करेंगे। प्रश्न थोड़े बड़े-बड़े हैं लेकिन काम के हैं, यकीन मानिए। आपका सीबीटी टू का तैयारी भी चल रहा है और ग्रुप डी का तैयारी भी चल रहा है, तो एकदम डेली चार बजे आ जाया करो बिना कहे। डेली क्लास होती है, संडे को छुट्टी रहती है, बाकी हफ्ते में छह दिन क्लास होती है। पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, वहां से डाउनलोड हो जाएगा। तो बिल्कुल बी सही कह रहे हैं आप लोग कि बी स्टेटमेंट गलत है। इसको संलयन नहीं कहते हैं, इसको हम विखंडन कहते हैं। नाभिकीय विखंडन हो रहा है। पहला थ्योरी सही है कि theory of evolution Charles Darwin की थी। ड्राई आइस को आप कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं और टेलीफोन का इन्वेंट, इन्वेंशन जो है वो ग्राम बेल है। लेकिन जब हमारा नाभिक टूटता है तो उसको हम नाभिकीय विखंडन कहते हैं, जबकि जुड़ने की प्रक्रिया नाभिकीय संलयन कहलाती है। ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा।
अगला देख लेते हैं, what is the source of electrical energy in artificial satellite. कृत्रिम उपग्रहों में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या है? Solar cell, mini nuclear reactor, dynamo and thermopile. तो डायनेमो के बारे में बता दूं कि डायनेमो का आविष्कार जो है वो अल्फ्रेड नोबल ने किया था, डायनेमो, ठीक है। अब आपको बताना जो हमारे आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स होते हैं उनमें उनको एनर्जी कहाँ से मिलती है। हालांकि लिथियम नियॉन की बैटरीज भी यूज़ की जाती हैं, लेकिन उसके अलावा हमारे सैटेलाइट को एनर्जी कहाँ से मिलती है। सुधीर जी अभी पहला तो आ जाने दीजिए, अभी एनटीपीसी फर्स्ट का तो आ जाने दीजिए। तो बिल्कुल सोलर सेल, बिल्कुल सही बात है, सोलर पैनल लगे होते हैं, सूरज की रोशनी में सोलर पैनल चार्ज हो जाते हैं जिससे आर्टिफिशियल सैटेलाइट को एनर्जी मिलती है। तो बिल्कुल सही बात है, सोलर सेल। अगला है increasing the amount of substance does not change its. किसी पदार्थ की मात्रा में वृद्धि होने से उसकी खाली स्थान में परिवर्तन नहीं होता। आयतन में, भार में, द्रव्यमान में या घनत्व में। बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत ही अच्छा शानदार प्रश्न है। अगर आ, मतलब मुझसे कोई पूछे ग्रुप डी में कौन सा क्वेश्चन रखना चाहिए तो मैं बोलूंगी ये क्वेश्चन रखना चाहिए। Increasing the amount of substance does not change its, किसी पदार्थ की मात्रा में वृद्धि खाली स्थान को परिवर्तित नहीं करती। आयतन, भार, द्रव्यमान या घनत्व। सॉरी, हाँ, डायनेमो फैराडे ने दिया था, ठीक ठीक। अच्छा मैंने अल्फ्रेड नोबल बोल दिया ना, हाँ मैंने कुछ तो भी बोल दिया, सही कह रहे हो, डायनेमो की डिस्कवरी फैराडे ने की थी। हाँ, इस प्रश्न का आंसर करेंगे। कुछ लोग कह रहे हैं मास में अंतर नहीं आएगा, मास कह रहे हैं। किशन गुप्ता जी का आंसर सही आया है, डेंसिटी, घनत्व। देखो मेरे पास एक ग्लास पानी है, ठीक है, अब मेरे पास दो ग्लास पानी है, तो आयतन तो बदल गया, भार भी बदल गया, द्रव्यमान भी बदल गया, लेकिन पानी का घनत्व नहीं बदलेगा। पानी में उतने ही पार्टिकल्स होंगे जितने होते हैं, है ना, तो डेंसिटी में परिवर्तन नहीं आएगा। तो सही आंसर हो जाएगा डी, मतलब घनत्व। ठीक, अगला प्रश्न, प्रैक्टिस क्वेश्चन, और इसके बाद हम आज का टास्क देखेंगे कि आज का टास्क क्या है। Canis vulpes is the scientific name of, तो कैनिस वुल्फ्स किसका वैज्ञानिक नाम है? कुत्ता, भेड़िया, लोमड़ी या फिर लकड़बग्घा। जो भी आंसर है आपका यहाँ पे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, चैट सेक्शन में नहीं। कमेंट सेक्शन में आप हमको आंसर करेंगे। जिन लोगों का आंसर सही होगा, जिन लोगों का आंसर सही होगा उनके नाम प्रेजेंटेशन में शामिल कर लिए जाएंगे। तो चैट सेक्शन में मत दीजिएगा, यहाँ पर आंसर मत दीजिएगा, आपका जो भी आंसर है वो कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, ठीक है। चलो आज का हम देखते हैं अब टास्क ऑफ द डे।
तो देखिएगा, कल लास्ट क्लास में मैंने कुछ गार्डन आपको डिस्कस किए थे, कुछ बातें छूट गई थी, तो आज हम रिमेनिंग गार्डन को डिस्कस कर लेते हैं। मैं हाइड हो जाती हूँ जिससे ये प्रॉपर दिखाई दे। तो मुगल गार्डन, तो मुगल गार्डन कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। किसने बनवाया था? तो बाबर के द्वारा इस गार्डन को बनवाया गया था। निशांत, निशांत बाग, निशांत बाग कहाँ है? ये क्वेश्चन आरआरबी एनटीपीसी में आया भी था कि निशांत बाग कहाँ पर है। तो निशांत बाग कहाँ पर है? तो श्रीनगर में स्थित है। Second largest Mughal garden in the Kashmir valley. ठीक, पिलुकुला बोटेनिकल गार्डन ये कहाँ है? मंगलोर कर्नाटका में है। वेस्टर्न घाट में आपको पिलुकुला बोटेनिकल गार्डन देखने को मिलेगा। पिंजौर गार्डन, पिंजौर गार्डन कहाँ है? तो पंचकुला हरियाणा में है। Garden of the great Mughals, garden of the great Mughals 1913 में बन, लिखी गई ये पुस्तक है और उस पुस्तक में इस गार्डन की चर्चा देखने को मिलती है। पिंजौर गार्डन पंचकुला हरियाणा में है। लाल बाग, तो लाल बाग कहाँ है? बेंगलोर कर्नाटका में है। लॉ गार्डन तो अहमदाबाद गुजरात में लॉ गार्डन है। Lords botanical garden Darjeeling West Bengal में है। इसकी स्थापना 1878 में हुई थी, विलियम लॉर्ड ने कराई थी, इसलिए इस गार्डन का नाम लॉर्ड बोटेनिकल गार्डन पड़ गया। ठीक है, लोधी गार्डन, लोधी गार्डन भी जो है वो नई दिल्ली में स्थित है। शालीमार बाग इंपॉर्टेंट स्टार बनाएंगे। शालीमार बाग कहाँ है? तो श्रीनगर में है शालीमार बाग। सिम पार्क कहाँ है? तो सिम्स पार्क जो है वो कुन्नूर तमिलनाडु में है। The royal botanical garden Howrah West Bengal में है। अच्छा, ये जो रॉयल बॉटेनिकल गार्डन है ये यूनेस्को की भी हेरिटेज साइट में शामिल है। तो 3 जुलाई 2003 को रॉयल बॉटेनिकल गार्डन को यूनेस्को की हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। तुलिप गार्डन अभी चर्चा में था। एशिया का सबसे बड़ा तुलिप गार्डन जो है वो जम्मू एंड कश्मीर में है। ये तुलिप गार्डन जो है वो 2007 में खोला गया था। क्लियर? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट गार्डन है, इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है सुधीर जी, स्क्रीनशॉट ले लिया, बढ़िया है, लेकिन आपको पीडीएफ भी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, वहां से पीडीएफ भी पूरी की पूरी डाउनलोड हो जाएगी। आज का क्वेश्चन आपने देख लिया, उसका आंसर कमेंट सेक्शन में दे दीजिएगा। अब हम कल वापस मिलेंगे सुबह साढ़े छः बजे अपने करंट अफेयर्स के सेशन के साथ, और शाम को 4 बजे हम बात कर रहे हैं ग्रुप डी और आपका सीबीटी टू एग्जाम के बारे में, साइंस की बातें। तो साइंस का कल 11वां पार्ट होगा, अभी तक 10 पार्ट डिस्कस कर लिए हैं मैंने आज तक, कल हम 11वां पार्ट डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए thank you, take care and bye bye.